Hello everyone, good morning to all of you and welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 24 अप्रैल और आज की इस वीडियो में हम 24 अप्रैल से रिलेटेड Current Affair के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं। और देखिए, जो भी स्टूडेंट SSC एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन करते हैं उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस मोमेंट की टेस्ट सीरीज़ को रिलीजियसली फॉलो करना। जैसे कि एग्ज़ाम बैक टू बैक आने ही वाले हैं, टेक्स्ट बुक जिनकी टेस्ट सीरीज़ एक करोड़ से ज़्यादा स्टूडेंट ने अभी तक अटेम्प्ट कर लिया है, इनके पास मैं आप लोगों को SSC CGL के लिए 282 मॉक टेस्ट, SSC CPO के लिए 125 मॉक टेस्ट, इसके अलावा SSC स्टेनोग्राफर के लिए 61 मॉक टेस्ट और इसके अलावा IBACO जो कि IB का एग्ज़ाम है इसके लिए आप लोगों को 76 मॉक मिल सकेंगे। और इसके अलावा RRB, NTPC और ग्रुप डी के लिए भी कुछ 330 मॉक आप लोगों को मिल सकेंगे। और अभी टेक्स्ट बुक का एनिवर्सरी ऑफर भी चल रहा है, जहां 299 में आप लोगों को टेक्स्ट बुक पास मिलेगा, जिसमें 200 प्लस एग्ज़ाम्स के लिए 12,000 से अधिक मॉक मिल सकेंगे। तो बस आपको स्टडी 10 कूपन लगाना है और इससे आप लोगों को एक्स्ट्रा तीस रुपये डिस्काउंट मिल सकेगा। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। हाल ही में किस देश ने खुद का ही अंतरिक्ष स्टेशन बनाने की योजना बनाई है? तो हाल ही में जो रशिया है इसके द्वारा खुद का अंतरिक्ष स्टेशन ये बनाने की योजना बनाई गई है। अब ये है क्या अंतरिक्ष स्टेशन, तो इसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था। बेसिकली आप लोगों ने तीन ऑर्बिट ये पढ़े होंगे, कौन-कौन से हैं? Low earth orbit, middle earth orbit और हाई अर्थ ऑर्बिट, यानी कि लियो, मियो और हियो। तो यहाँ से हम बात कर रहे हैं लियो की, यानी कि लो अर्थ ऑर्बिट की। तो इसी लो अर्थ ऑर्बिट में जो कि आप देख पा रहे हैं, लो अर्थ ऑर्बिट कहने का मतलब है कि ये पृथ्वी से 200 से 2000 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित होता है और इसी लो अर्थ ऑर्बिट में स्थापित होता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, जो कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। अच्छा, ये जो आप इमेज देख रहे हैं ये किस देश का स्पेस स्टेशन है जिसे आप इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के नाम से जानते हैं? तो देखिए 1998 में, यानी कि उन्नीस सौ अंठानवे में कुल पांच अंतरिक्ष एजेंसियों के द्वारा इस स्पेस स्टेशन की स्थापना की गई थी। ये कौन सी पांच स्पेस एजेंसियां हैं? एक तो है नासा जो कि यूएसए की स्पेस एजेंसी है, दूसरी है रॉस कॉस्मस, रॉस कॉस्मोस जो कि रशिया की स्पेस एजेंसी है, तीसरी है जैक्सा जो कि जापान की स्पेस एजेंसी है, चौथी है यूरोपीय स्पेस एजेंसी।
मतलब कि जो यूरोपीय यूनियन में जितनी भी कंट्री आती हैं, इनकी एक संयुक्त स्पेस एजेंसी है। इसके बाद यदि हम बात करें पांचवी, तो ये थी कनाडा की स्पेस एजेंसी। इन पांच एजेंसीज ने मिलकर के, मतलब कि पांच स्पेस एजेंसीज ने मिलकर के इस इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन इसकी स्थापना की थी लियो अर्थ ऑर्बिट में। कब की थी? 1998 में। अच्छा, ये जो आप लोगों को तैरता हुआ दिख रहा है, मतलब कि ये लो अर्थ ऑर्बिट में चक्कर लगाता हुआ ये चलता फिरता घर है। चलता फिरता घर है कहने का मतलब है कि यहाँ इंसान रहते हैं जो कि वहाँ शोध का कार्य यानी कि रिसर्च करने के लिए जाते हैं। अब यहाँ आप देखेंगे कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की स्थापना में रॉस कॉस्मोस इसका भी नाम है, जो कि रशिया की स्पेस एजेंसी है। तो अब ये इससे अलग होकर के खुद का ही स्पेस स्टेशन क्यों बनाने जा रहा है? तो देखिए, समझौता 1998 में हुआ था, तो उस हिसाब से आने वाला जो 2024 है, इस 2024 में रशिया ने जो इसके साथ टाई अप किया था, यानी कि जो गठबंधन किया था, ये समाप्त हो जाएगा 2024 में। रशिया चाहे तो फिर से इसकी सदस्यता, मतलब कि फिर से इसमें शामिल हो सकता है, लेकिन अब रशिया ने ये घोषणा कर दी है कि हम अपना खुद का अंतरिक्ष स्टेशन ये स्थापित करेंगे। तो ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता दी है। यहाँ के जो प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, ये जब मंजूरी दे देंगे तब इसके निर्माण का कार्य शुरू हो जाएगा। ये सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को बता ही दी है। इसका इस्तेमाल अंतरिक्ष यात्रियों के निवास स्थान के रूप में किया जाता है। लो अर्थ ऑर्बिट, जो कि पृथ्वी से 200 से 2000 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है, यहाँ इसकी स्थापना की जाती है। अच्छा, इस अंतरिक्ष स्टेशन की स्थापना से मतलब कि इसके लाभ क्या होते हैं? तो ऐसे काफ़ी सारे प्रयोग हैं जो कि पृथ्वी पर नहीं किए जा सकते। इन प्रयोगों के लिए कम ग्रेविटी की ज़रूरत होती है और इसीलिए अंतरिक्ष स्टेशन इसकी स्थापना की जाती है। तो अब यदि हम बात करें रशिया की, रशिया से रिलेटेड हम कुछ फैक्ट डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि राजधानी है मॉस्को, करेंसी है रूबल, संसद है ड्यूमा, प्रेसिडेंट है Vladimir Putin, prime minister Mikhail Mishustin. Exercise है भारत और रशिया के बीच इंदिरा और एविया इंदिरा। अभी मैंने आप लोगों को बताया ही था कि इसी रशिया के द्वारा अक्टूबर 2021 तक इसका चंद्र मिशन, जिसका नाम है लूना 25, ये लॉन्च किया जाना है। अगला क्वेश्चन है, 2021 में आई कोरोना की दूसरी लहर से मुक्त होने वाला दुनिया का पहला देश ये कौन बना है? तो ये भी हाल ही में बन गया है इसराइल। इसराइल में क्या हुआ है कि 16 साल से अधिक उम्र के इक्यासी प्रतिशत नागरिकों और निवासियों को कोरोना के दोनों टीके लगाए जा चुके हैं। तो इसराइल दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जो कि कोरोना टीकाकरण के मामले में सबसे आगे है और इसी के साथ ये अब दुनिया का ऐसा पहला देश भी बन गया है जहां मास्क पर, मतलब कि मास्क ना लगाया जाए तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मास्क ना पहनना यहाँ अनिवार्य कर दिया गया है। तो इस तरह इस दूसरी लहर से मुक्त होने वाला ये दुनिया का पहला देश बन गया है। तो यदि हम बात करें इसराइल की तो ये है मध्य एशिया का एक देश। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि इसराइल की जो कुल पॉपुलेशन है, यहाँ की कुल जनसंख्या ये लगभग है छियानवे लाख। जैसे कि मैं मध्य प्रदेश में रहती हूँ तो मध्य प्रदेश की यदि हम बात करें तो यहाँ की जो पॉपुलेशन है 2011 की जनगणना के अनुसार ये लगभग सात करोड़ है। तो मध्य प्रदेश से भी मतलब आप कह सकते हैं कि इसराइल की जो जनसंख्या है इससे भी सात गुना ज़्यादा जनसंख्या ये तो हमारे मध्य प्रदेश में ही है, इतना छोटा ये देश है। तो यहाँ इससे मुक्त होने वाला, इस दूसरी लहर से मुक्त होने वाला ये दुनिया का पहला देश बना है। इसराइल की यदि हम बात करें तो इसकी कैपिटल है यरूशलेम, करेंसी है Israeli new shekel, prime minister है बेंजामिन नेतन्याहू, राष्ट्रपति है रूवेन रिवलिन और यहाँ की जो संसद है इसका नाम है नेसेट। और यदि आपसे पूछा जाए कि सर्वाधिक यहूदी ये किस देश में रहते हैं तो ये इसराइल ही है। इसके अलावा ये जो आप देख रहे हैं ये है गोलन हाइट्स। इसी गोलन हाइट्स को लेकर के इसराइल और सीरिया के बीच में विवाद है। इसी गोलन हाइट्स से निकलती है जॉर्डन रिवर, जो कि यहाँ से प्रवाहित होते हुए डेड सी में आकर के मिल जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश की स्पेस एजेंसी के इंजीन्यूटी मार्स हेलीकॉप्टर ने मंगल ग्रह पर अपनी पहली उड़ान भर करके इतिहास रच दिया है? तो इंजीन्यूटी मार्स हेलीकॉप्टर जो कि है अमेरिका की स्पेस एजेंसी नासा का हेलीकॉप्टर, इसने अभी हाल ही में मंगल ग्रह पर अपनी पहली उड़ान भर करके इतिहास रच दिया है। तो सबसे पहले हम जानेंगे इस इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर के बारे में, जो कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। मंगल ग्रह पर उड़ान भरने वाला ये पहला हेलीकॉप्टर है और नासा का जो परसीवरेंस रहा था, परसीवरेंस मिशन जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था, परसीवरेंस रोवर द्वारा ये ले जाया गया था, जिसे जुलाई 2020 में लॉन्च किया गया था। लॉन्च तो किया गया था जुलाई 2020 में, लेकिन ये लास्ट मंथ ही यहाँ पहुँचा है। और इंजीन्यूटी काउंटर रोटेटिंग ब्लेड का उपयोग करके उड़ान भरने में सक्षम है, जो कि 2400 आरपीएम, आरपीएम का मतलब है रोटेशन पर मिनट, इसकी गति से घूम सकता है। और इसमें एक वायरलेस संचार प्रणाली है और यह कंप्यूटर नेविगेशन सेंसर और कैमरों से सुसज्जित है, जो कि कैमरे आप इसमें लगे हुए देख भी रहे हैं, जो कि वहाँ, वहाँ की जो लोकेशन है उसे रिकॉर्ड करेगा और साथ ही ऑडियो रिकॉर्ड करने में भी सक्षम है। और ये चलेगा कैसे? तो ये सौर ऊर्जा से संचालित है, मतलब कि अपने आप ही सन की एनर्जी से ये चार्ज हो जाएगा। और इस मिशन का उद्देश्य क्या है? तो नासा का ये जो मिशन है इसका मेन पर्पस है कि उन स्थानों के भी, मतलब कि मंगल ग्रह में उन स्थानों के भी नमूने कलेक्ट करना जहां रोवर नहीं पहुंच सकता है।
तो अब यदि हम बात करें मंगल ग्रह की, तो मंगल जिसे हम लाल ग्रह के भी नाम से जानते हैं, मंगल ग्रह हमारे सौर मंडल में चौथा ग्रह है। मतलब कि पृथ्वी से यदि देखा जाए, सॉरी सूर्य से यदि देखा जाए तो सबसे पहले कौन सा है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, फिर है मंगल। चौथे स्थान पर है मंगल। और यदि आपसे पूछा जाए कि सौर मंडल का सबसे ऊंचा पर्वत आलिम्स मोन्स या जिसे आप कह सकते हैं निक्स ओलंपिया, ये किस ग्रह पर है? तो ये मंगल ग्रह पर ही स्थित है। और इसे लाल ग्रह क्यों कहा जाता है? क्योंकि इसकी सतह पर आयरन ऑक्साइड यानी कि फेरिक ऑक्साइड ये पाया जाता है। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कि क्षुद्र ग्रह यानी कि एस्टेरॉयड ये कहाँ पाए जाते हैं? तो ये मंगल और बृहस्पति के बीच पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जगन्ना विद्या दीवेना योजना की शुरुआत किस राज्य सरकार ने की है? तो इसकी शुरुआत अभी हाल ही में आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा की गई है। और ये जो जगन्ना विद्या दीवेना योजना है, इसके तहत राज्य में छह सौ बहत्तर करोड़ रुपए की ये पहली किस्त आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने जारी कर दी है। इस योजना का मुख्य उद्देश्य है कि सभी छात्रों को स्कॉलरशिप प्रदान करना, जो कि वित्तीय बोझ के कारण अपनी फीस इसका पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि कोरोना के कारण वैसे ही आर्थिक स्थिति सही नहीं है। ऐसे में ऐसे स्टूडेंट जो कि फीस का पेमेंट करने में सक्षम नहीं है, उनके लिए बेसिकली इस योजना की शुरुआत की गई है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। तो यदि हम बात करें आंध्र प्रदेश की, तो इसके मुख्यमंत्री हैं जगन मोहन रेड्डी। जगन मोहन रेड्डी जिन्हें अभी हाल ही में Skoch chief minister of the year award से सम्मानित किया गया। राज्यपाल तो ये है विश्वभूषण हरिचंदन। आंध्र प्रदेश के अमरावती में ही भारत का पच्चीसवां उच्च न्यायालय ये स्थापित किया गया है। इसके अलावा भाषाई आधार पर गठित भारत का पहला राज्य ये भी आंध्र प्रदेश ही है। और यदि आपसे पूछा जाए कि कुचिपुड़ी ये किस राज्य का, मतलब कि ये कहाँ का राजकीय नृत्य है, तो ये आंध्र प्रदेश का ही राजकीय नृत्य है। यहाँ का जो सबसे बड़ा शहर है ये है विशाखापट्टनम। और विशाखापट्टनम के बारे में मैंने आप लोगों को कल ही बताया था कि भारत की जो पहली ऑक्सीजन ट्रेन है ये इसी विशाखापट्टनम से मुंबई के बीच रवाना की गई। और आंध्र प्रदेश ये जेंडर बजट पेश करने वाला पहला राज्य भी बना है, जिसके बारे में अभी मैंने आप लोगों को बताया ही था, कुछ दिन पहले की ही न्यूज़ है। अगला क्वेश्चन है, किम बू क्यूम ये किस देश के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं? तो ये भी हाल ही में साउथ कोरिया के नए प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं। तो यदि हम बात करें साउथ कोरिया की, तो इसकी राजधानी है सियोल। अच्छा, सियोल पीस प्राइज से किसे सम्मानित किया गया था? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को। कब सम्मानित किया गया था? 2018 में। तो यहाँ की कैपिटल है सियोल, करेंसी है साउथ कोरियन वॉन, प्रेसिडेंट है मून जे इन और प्राइम मिनिस्टर ये बन गए हैं किम बू क्यूम।
और साउथ कोरिया से ही रिलेटेड कुछ फैक्ट है, जैसे कि 5G network launch करने वाला विश्व का पहला देश ये साउथ कोरिया ही है। और कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि जो एलजी है, एलजी ने भारत में अपना स्मार्टफोन कारोबार बंद किया है। लगातार होते घाटे के कारण इसने अपना स्मार्टफोन कारोबार बंद कर दिया है। तो एलजी ये इसी साउथ कोरिया की ही कंपनी है। साथ ही नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया इन दोनों के ही बीच में अड़तीसवीं समानांतर रेखा यानी कि थर्टी एट पैरेलल लाइन ये स्थित है। अगला क्वेश्चन है, केयर रेटिंग ने वित्त वर्ष 2021 के लिए भारत की जीडीपी ग्रोथ ये कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो जीडीपी ग्रोथ रेट ये अनुमान लगाया गया है कि 10.2 परसेंट हो सकती है। अच्छा, यहाँ से हम कुछ बेसिक जान लेते हैं। जीडीपी ये क्या होती है? तो इसकी फुल फॉर्म बनती है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जिसे आप हिंदी में कहते हैं सकल घरेलू उत्पाद। काफ़ी सारे लोग कमेंट में पूछते हैं कि ये है क्या, तो इसे मैं आप लोगों को आसान भाषा में बता देती हूँ। इसके लिए आप लोगों को केवल चार की पॉइंट याद रखने हैं। एक तो है राजनीतिक सीमा। किसकी राजनीतिक सीमा? भारत की राजनीतिक सीमा। दूसरी है एक साल के लिए ये जीडीपी निकाली जाती है। तीसरा है वस्तु एवं सेवा पर। और चौथी है कि इसमें अंतिम मूल्य निकाला जाता है। अब हम समझ लेते हैं, राजनीतिक सीमा कहने का मतलब है कि भारत की राजनीतिक सीमा जहाँ तक है, इसमें आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। भौगोलिक सीमा तो मान लीजिए भारत का जो नक्शा है, नक्शे तक केवल भौगोलिक सीमा आएगी, लेकिन राजनीतिक सीमा जैसे कि भारत की कोई फ्लाइट है, ये उड़ करके गई है अमेरिका, तो फ्लाइट ये अमेरिका तक तो उड़ के गई है, लेकिन इससे जो पैसा आएगा ये भी भारत की जीडीपी में काउंट किया जाएगा, तो ये राजनीतिक सीमा हो गई। इसके बाद एक साल के लिए ये काउंट किया जाता है, ये भी बात सही है। फिर है वस्तु एवं सेवा पर। वस्तु एवं सेवा पर कहने का मतलब है कि पहले समझिए वस्तु। वस्तु मतलब कि पैसे के बदले यदि आप कोई सामान खरीदे तो ये हो गई वस्तु। और सेवा का मतलब है कि जहाँ पैसे के बदले आप लोगों को कोई सामान नहीं मिले, सर्विस मिले। जैसे कि आप लोग किसी कोचिंग सेंटर में पढ़ने जाते हैं तो पैसे जमा करते हैं लेकिन सामान नहीं मिलता, उसके बदले आप लोगों को सर्विस मिलती है। तो ये है वस्तु एवं सेवा। फिर चौथा पॉइंट है कि अंतिम मूल्य। अंतिम मूल्य कहने का मतलब है कि जो आप लोग मोबाइल चला रहे हैं, मोबाइल ये काफ़ी सारे कंपोनेंट से मिलकर के बना होगा, तो इन कंपोनेंट के आप अलग-अलग तो पैसे नहीं देते, संयुक्त रूप से जब इसका लास्ट प्रोडक्ट यानी कि अंतिम रूप में हमें किस रूप में मिला है, मोबाइल के रूप में, तो इसी मोबाइल का हम पेमेंट करते हैं, इसी का पैसा देते हैं। तो इस अंतिम वस्तु पर आप कह सकते हैं ये इसका अंतिम मूल्य होता है। तो इसकी परिभाषा अब क्या बन गई? कहने का मतलब है कि भारत की राजनीतिक सीमा के अंतर्गत एक साल में उत्पादित होने वाली सभी वस्तु एवं सेवाओं का अंतिम मूल्य, जो कि यहाँ लिखा हुआ है, अंतिम मूल्य शामिल करने पर किसकी प्राप्ति होती है? जीडीपी की, यानी कि ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की।
अगला क्वेश्चन है, कौन सा देश नई डिजिटल मुद्रा जिसका नाम है ब्रिट कॉइन ये जारी करने जा रहा है? तो ये जारी करने जा रहा है ब्रिटेन। अब ये डिजिटल करेंसी ये होती क्या है? तो इसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि ये एक आभासी मुद्रा होती है और ये डिजिटल होती है, मतलब कि ना तो इसे छुआ जा सकता ना ही इसे फील किया जा सकता। यदि आप लोगों को याद होगा तो हाल ही में जो तुर्की है इसके द्वारा ऐसी ही डिजिटल करेंसी जिसका नाम है बिटकॉइन, इस पर प्रतिबंध लगाया गया। क्यों लगाया गया? क्योंकि इस करेंसी का इस्तेमाल कालाबाजारी में सबसे ज़्यादा किया जा रहा था। और इसके बारे में मैंने आप लोगों को ये भी बताया था कि ये एक ऐसी करेंसी है जिस पर कोई निगरानी नहीं रखता, मतलब कि कोई भी राज्य सरकार या कोई भी संस्था, कोई भी देश इस पर निगरानी नहीं रख सकती, मतलब कि इस पर कोई भी अथॉरिटी कंट्रोल नहीं है, कोई नियंत्रण नहीं होता। इसलिए कालाबाजारी में इसका इस्तेमाल बढ़ने लगा था, जिसके कारण तुर्की ने इसे बैन किया। तो तुर्की ने तो बैन किया है बिटकॉइन को, लेकिन अब ये जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन के द्वारा नई करेंसी लाई जा रही है, डिजिटल करेंसी जिसका नाम है ब्रिटकॉइन। तो दोनों नाम में आप कंफ्यूज नहीं होइएगा, लेकिन यहाँ एक फ़र्क है। फ़र्क ये है कि जो ब्रिटेन है, ब्रिटेन के द्वारा ये घोषणा की गई है कि इसने, मतलब कि ये जो अपनी नई डिजिटल करेंसी ला रहा है, इस पर ये निगरानी भी रखेगा। तो ये फ़र्क है दोनों में। यदि हम बात करें ब्रिटेन की, तो इसकी कैपिटल है लंदन, करेंसी है पाउंड स्टर्लिंग, फिलहाल पाउंड स्टर्लिंग ही है। और देखिए इससे रिलेटेड जो भी फैक्ट हैं हम आए दिन डिस्कस ही करते हैं, जैसे लंदन है टेम्स नदी के किनारे बसा हुआ है, इंग्लिश चैनल, डोवर स्ट्रेट। अगला क्वेश्चन है, भारत और किस देश ने समुद्री पर्यावरण में प्रवेश कर रहे कचरे की समस्या से निपटने के लिए एक एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? तो समुद्र के आसपास प्लास्टिक कचरे के कारण जो समस्या उत्पन्न हो रही है प्रदूषण की, इससे निपटने के लिए हाल ही में भारत और जर्मनी के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए हैं, जिसके तहत कानपुर, कोच्चि और पोर्ट ब्लेयर इनकी सहायता की जानी है। यदि हम बात करें जर्मनी की, तो जर्मनी की कैपिटल क्या है? ये है बर्लिन। करेंसी तो ये है यूरो। तो हम जर्मनी से रिलेटेड कुछ फैक्ट लिखित में डिस्कस कर लेते हैं, जैसे कि कैपिटल करेंसी हमने देख ली है, यूरोप महाद्वीप में स्थित है। यहाँ के प्रेसिडेंट है फ्रैंक वॉल्टर। जर्मनी की सबसे लंबी नदी ये है राइन नदी। इसी राइन नदी पर एक बंदरगाह है कुछ यहाँ पास, इसका नाम क्या है? रॉटरडम बंदरगाह, जो कि संसार का सबसे व्यस्ततम बंदरगाह है। जर्मनी के संविधान से क्या-क्या लिया गया है, मतलब कि भारतीय संविधान में कौन-कौन सी चीज़ें शामिल है जो कि जर्मनी से ली गई हैं। ये है आपातकाल, आपातकाल के दौरान राष्ट्रपति के मौलिक अधिकारों संबंधी शक्तियाँ, आपातकाल के समय मूल अधिकारों का परिवर्तन, ये सभी लिया गया है जर्मनी के संविधान से। और यहाँ की जो संसद है इसका नाम है बुंडस्टैग। अगला क्वेश्चन है, त्रिपक्षीय वरुण नौसैन्य अभ्यास ये किन देशों के बीच आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा भारत, फ्रांस और यूएई के बीच। अब आप लोग इसमें कंफ्यूज नहीं होइएगा, क्योंकि मैंने आप लोगों को बताया है कि भारत और फ्रांस के बीच बेसिकली तीन एक्सरसाइज होती हैं। एक है शक्ति, दूसरी है वरुण और तीसरी है गरुण। तो जो वरुण एक्सरसाइज है ये अभी तक भारत और फ्रांस के बीच ही होती थी। इसमें पहली बार यूएई ये भी शामिल होने जा रहा है, इसलिए इसका नाम है त्रिपक्षीय नौसैन्य अभ्यास। भारत और फ्रांस के बीच वरुण सैन्य अभ्यास 1993 से आयोजित किया जा रहा है। इसका नामकरण 2001 में किया गया था और अब इसमें पहली बार यूएई ये भी शामिल होने जा रहा है। कुछ प्रमुख एक्सरसाइज की यदि हम बात करें तो मालाबार, इसमें भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया ये इसमें भाग लेते हैं। पहले इसमें केवल भारत, अमेरिका और जापान ये पार्टिसिपेट करते थे, पहली बार ऑस्ट्रेलिया शामिल हुआ है। सूर्य किरण भारत नेपाल के बीच की एक्सरसाइज है। सहयोग काइजन भारत जापान, सिलिनेक्स भारत श्रीलंका और भारत अमेरिका के बीच तीन एक्सरसाइज हैं। युद्धाभ्यास वज्र प्रहार और कोप इंडिया। अगला क्वेश्चन है, डीसीबी बैंक के फिर से एमडी सीईओ कौन बने हैं? तो ये फिर से बन गए हैं मुरली एम नटराजन। यदि हम बात करें डीसीबी बैंक की तो ये एक प्राइवेट सेक्टर कॉमर्शियल बैंक है जिसकी स्थापना 1930 में हुई। हेडक्वार्टर मुंबई महाराष्ट्र में स्थित है। एमडी सीईओ तो यही बन गए हैं। यदि हम बाकी ऑप्शन की बात करें तो शशिधर जगदीशन ये एचडीएफसी बैंक के एमडी सीईओ हैं। संजीव चड्डा ये बैंक ऑफ बड़ौदा के एमडी सीईओ हैं। अतनु कुमार दास ये बैंक ऑफ इंडिया के एमडी सीईओ हैं। कल जो मैंने आप लोगों से सवाल पूछा था इसका राइट आंसर प्रियंका मोहते था। अब आप लोगों के लिए आज का सवाल है, भारत के 68 ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो इसका जो भी आंसर है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो यदि पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मैं देख रही हूँ इस समय आप लोग ना तो वीडियो लाइक कर रहे हैं ना ही शेयर कर रहे हैं, तो रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.